चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन खास करके सभी दिव्यांगजनों के लिए। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा और मेरी विचार बातों पर ज़रूर विचार कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, हमारे पास जो है ओ एच कैटेगरी और एल डी कैटेगरी, उसी का नाम आपका एल डी कैटेगरी है। O H category locomotor disability आपको देखने को मिलेगा, ऑर्थोपेडिक हैंडीकैप आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। सबसे बड़ी कैटेगरी हैंडीकैप की है जिसमें काफ़ी संख्या में लोग अभी हैं, और उसके बाद वी आई के वी आई और एम एच एच और उसके बाद सबसे कम एम डी कैटेगरी में, एम डी कैटेगरी में संख्या थोड़ी अभी बढ़ने लग रही है। चार तरह की कैटेगरी है, चार तरह की कैटेगरी में सबसे ज़्यादा ओ एच कैटेगरी में है, और वी आई और अगर कोई भी ब्लाइंडनेस और वी आई इस वीडियो को देख रहा हो तो वो भी ज़रूर ज़रूर इस, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और वो भी बताइएगा क्या उन लोगों के साथ भी ऐसी समस्या हो रही है। तो इसमें हमने देखिए लिखा है ओ एल। ओ एल का मतलब आपको वन लेग में अगर प्रॉब्लम है, ठीक है दोस्तों, बी एल आपको बोथ लेग में प्रॉब्लम है, ओ ए आपको वन आर्म में प्रॉब्लम है और बी ए आपको बोथ आर्म में प्रॉब्लम है, ठीक है। किसी को ओ एल भी हो सकता है वन लेग वन आर्म, किसी को बोथ लेग बोथ आर्म भी हो सकते हैं, ये प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। और वी आई के अंदर वी आई कैटेगरी होती है, वी लो विजन होता है, ब्लाइंडनेस होता है, उनमें भी अलग कैटेगरी हैं। तो इसके अंदर और भी बहुत सारी कैटेगरी आती है, जैसे ड्वार्फिज्म हुआ आपका, सी पी हुआ, और इसमें जो एसिड अटैक होते हैं वो, तो ये काफ़ी सारी और कैटेगरीज भी इसके अंदर आती हैं। तो सबसे बड़ी समस्या देखिए किसके साथ हो रही है, इनमें से ओ ए यानी कि वन आर्म और बोथ आर्म, ठीक है, बी ए, ओ एल और बी एल। प्रॉब्लम क्या है, ये लोग जो वन आर्म है बोथ आर्म है, काफ़ी लोगों के मेरे पास मैसेज भी आते हैं, कमेंट भी आते हैं, तो ये लोग स्क्राइब लेकर के जाते हैं, स्क्राइब का यूज करते हैं। स्क्राइब का मतलब इनके साथ एग्ज़ाम देने के लिए कोई और पर्सन भी जाता है। वो पर्सन ऐसा हो सकता है जो कि एक हाई स्टैंडर्ड का हो, अच्छी नॉलेज हो, एग्ज़ाम को क्रैक कर सके अच्छे नंबरों से। वो बीए के साथ, बोथ आर्म वाले के साथ और वन आर्म वाले के साथ जा सकता है, ठीक है। अब उसको लास्ट में क्या करते हैं क्या नहीं करते कैसा है उसके बारे में मुझे इतनी ज़्यादा जानकारी नहीं है, मैं सही बताऊं तो आप लोगों को। लेकिन हाँ, इतना मुझे पता है कि एग्ज़ाम में ये लोग बैठते हैं ऐसे लोगों को ले जा कर के जिनकी अच्छी खासी एजुकेशन होती है, अच्छी खासी उनको नॉलेज होती है। वो लोग बैठते हैं ओ ए के साथ और बी ए के साथ, और ये फाइनल तक सिलेक्शन भी लेकर के जाते हैं, इतना भी मुझे पता है।
बचे कौन? बी एल और ओ एल, वन लेग और बोथ लेग वाले। ये सिर्फ अपना एग्ज़ाम अपने आप देते हैं, खुद से देते हैं, अपनी मेहनत से दिन रात पढ़ करके, ठीक है। इनके साथ कोई एग्ज़ाम देने के लिए नहीं जाता है। अब नंबर किसके ज़्यादा आएंगे? One arm both arm के। पहली सबसे बड़ी समस्या ही है, ठीक है। चलिए, इसमें बोथ आर्म और वन आर्म का फ़ायदा है, both leg one leg का नुकसान है। दूसरी चीज़, अगर किसी भी एग्ज़ाम में टाइपिंग है तो One arm both arm क्या करेंगे, एग्जाम्शन लेकर के बैठ जाएंगे, ठीक है। और बोथ, बोथ लेग और वन लेग को क्या करना पड़ेगा, टाइपिंग देनी पड़ेगी। जबकि टाइपिंग में कम से कम सीखने में तीन महीने का समय लगता है अगर आप एक अच्छी खासी स्पीड लेकर के आएँ। और जबकि एग्ज़ाम के मेंस के बाद भी आपको सिर्फ पंद्रह से बीस दिन का या महीने का टाइम मिलता है किसी भी एग्ज़ाम में, इससे ज़्यादा नहीं मिलता। आप सी जी एल में देख लीजिए, साथ के साथ टाइपिंग है, लोग किधर इधर ओ ए वाले भी जो है आपका लगातार एग्जाम्शन बनवा रहे हैं। एग्जाम्शन को लेकर के काफ़ी चर्चा में था, एन टी पी सी में भी काफ़ी लोगों ने कुछ मुझे उसका रिस्पॉन्स भी नहीं दिया। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा सा डाउट है कि ओ एल बी एल वाले टाइपिंग नहीं ले सकते, ऐसा है, मेरा ही मानना है। और एन टी पी सी में मुझे पता है नहीं किसी ने, जिन लोगों ने बी एल थे ओ एल थे उन्होंने एग्जाम्शन लिया, उनका फाइनल सिलेक्शन हुआ है नहीं हुआ। अगर हुआ है तो इस बात से भी थोड़ा आप मुझे अवगत करा दीजिएगा कि आपने बी एल थे और या वन लाख से प्रॉब्लम थी, आपने एग्जाम्शन ली थी और आपका फाइनल सिलेक्शन हो चुका है एन टी पी सी के अंदर, या फिर आपने किसी और एग्ज़ाम में सी एच एस एल में या सी जी एल में आपने लास्ट ईयर जो है टाइपिंग एग्जाम्शन ली थी वन लैख बोथ लैख में और आपका फाइनल सिलेक्शन हो चुका है। तो अगर ऐसा कोई कैंडिडेट है या मेरी वीडियो को देख रहा है तो बिल्कुल मुझे कमेंट कर दीजिएगा, उससे हमें चलो एक नुकसान जो झेलना पड़ता है मेरे अनुसार वो शायद कम हो जाए और मैं अपनी बात को और अच्छे तरीके से कह सकूं। थोड़ा सा नुकसान बी एल को होता है ओ एल के मुकाबले, इनकी सीटें नहीं होती ये इनकी इसी कैटेगरी के अंदर, ठीक है। ओ ए वालों की भी कुछ जगह सीट नहीं होती और काफ़ी जगह सीट भी होती है। अब देखिए ओ ए में रेलवे ग्रुप डी के अंदर कुछ अच्छी चीज़ हो रही हैं, किसी किसी जोन में, लगभग सभी जोन में नहीं हो रही। वो ओ ए की और बी ए की कट ऑफ, ओ एल और ओ ए और ओ एल, ठीक है, वहाँ पर बोथ आर्म और बी एल की तो वैकेंसीज नहीं है रेलवे के अंदर ग्रुप डी के अंदर, तो वो लोग इनकी कट ऑफ अलग अलग निकाल रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। ये काम सब जगह होना चाहिए। जब आप किसी चीज़ में टाइपिंग में छूट दे रहे हैं, आप स्क्राइब लेकर के जाने दे रहे हैं, तो फिर आप एक ही साथ क्यों इनको ऐड कर रहे हैं? तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब ये है कि मैं इस वीडियो के नीचे लिंक दे दूंगा आपको, अगर इसकी कोई बेहतर गाइडेंस मुझे दे सकता है तो ज़रूर दीजिएगा, या तो इसमें जो संशोधन है उसको किस तरीके से हम करा सकते हैं, इसमें अगर केस करा सकते हैं तो केस भी आप लोग ज़रूर करिएगा, ठीक है। उसमें मतलब आप लोगों के साथ मैं हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं है मैं नहीं। हाँ, अगर आप लोग इस चीज़ के से सहमत होंगे तो जो दिव्यांग अधिनियम है उसमें कुछ चेंजेस होने चाहिए। मैं चाहता हूँ कि ये कैटेगरी अलग-अलग हो, ठीक है, इनमें डिफरेंट हो। जैसे ओ ए और बी ए और इसी के साथ साथ सी पी इसमें इंक्लूड हो जाए। बाकी ओ एल बी एल चलो इतना तो थोड़ा बहुत कर ही लेंगे कंफर्टेबल, क्योंकि उनके साथ स्क्राइब नहीं जाता। इतने ही भाई बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जिनको बोथ लेग में थोड़ी कम दिक्कत, मतलब दिक्कत है दोनों लेग में, लेकिन ओ एल को उससे ज़्यादा हो जाती है, तो वो तो चलो एक ही कैटेगरी है दोनों को, ठीक है। और ये आपकी इधर की कैटेगरी है और इसमें जिसको भी आर्म आर्म और लेग में है वो भी एक अलग कैटेगरी में, मतलब इन्हीं में चला जाए, यानी कि एक परसेंट कोटा और बढ़ाया जाए मेरे अनुसार, और इन कैटेगरी को तो अलग अलग किया जाए। ठीक है दोस्तों, तो मैं इस वीडियो के नीचे भी लिंक दे दूंगा व्हाट्सएप ग्रुप का, उसमें भी चर्चा कीजिएगा। ठीक है, अगर ये चीज़ें केस से कुछ इनमें सुधार हो सकता है तो कम से कम करना चाहिए। या बहुत ज़्यादा नुकसान है, बहुत ज़्यादा वैकेंसी जो है बेकार चल रही हैं और सभी लोगों के साथ समस्या हो रही है, तो इस वजह से जो है आप अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कमेंट करके, और भी जो भी सुझाव होंगे वो भी ज़रूर बताइएगा। काफ़ी नुकसान है इसमें ओ एल बी एल को, और ओ ए को भी काफ़ी नुकसान होता है। काफ़ी जगह इनको टाइपिंग में छूट नहीं दी जाती, ठीक है, तो वहाँ पर कौन बैठेंगे, ओ एल बी एल वाले बैठेंगे, ये तो टाइपिंग नहीं कर सकते। तो ऐसा नहीं कि इनको नुकसान नहीं है, मैं सिर्फ इन्हीं के फ़ायदे की बात कर रहा हूँ, इनको भी नुकसान है। वो काफ़ी जगह जो है ये टाइपिंग नहीं कर सकते तो उन सीटों पर ये नहीं जा सकते, ठीक है, तो इनको भी नुकसान है। कम से कम ये फाइट करें तो अपने लोगों के साथ ही करें, उधर रही हैं। और इनको सही तरीके से फिर इतना ज़्यादा पता भी नहीं होता लास्ट में जा कर के स्क्राइब कैसे लेना है, किस कैटेगरी को लेना है, क्या है, इनके साथ भी बहुत सारी समस्याएं हैं। इनका पूरा एक अलग जारी किया जाए, इनकी अलग कैटेगरी जारी की जाए, उसमें पूरा सही तरीके से पूरी सारी इन्फॉर्मेशन हो। ठीक है दोस्तों, तो बाकी आप जो है इस वीडियो के नीचे मैं उस ग्रुप का लिंक भी दे दूंगा, उसमें भी आप जुड़ जाइएगा और बिल्कुल हमें बताइएगा क्या आपको बात सही लगी। ऐसे ही वी आई और ब्लाइंडनेस के साथ भी मुझे लगता है ऐसी ही सिचुएशन है, तो वो लोग भी ज़रूर देखिएगा वीडियो को और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है दोस्तों, तो बाकी चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।